Hello friends, welcome to G K world YouTube channel. आज हम आपके लेके आए हैं S S C C G L previous year paper. आप सोच रहे होंगे कि प्रीवियस ईयर पेपर मैं क्यों करा रहा हूं, तो इसका इंपॉर्टेंस अगर आपको जानना है तो आप हमारे प्रीवियस ईयर के जितने भी वीडियोज अपलोड हुए आप उसमें देखें तो आपको समझ में आ जाएगा एक पैटर्न और क्यों इंपॉर्टेंट है वो भी मैंने बार बार आपको बताया उसमें, तो आप उसको चेक कर सकते हैं। तो आपको आज करने वाले हैं, हम लोग करने वाले हैं सामान्य ज्ञान और सामान्य जागरूकता यानी कि जीके जीएस और स्टैटिक जीके के पच्चीस क्वेश्चन आते हैं, आज उसको हम सॉर्ट आउट करेंगे। तो आपको करना बस एक छोटा सा काम है। कौन सा काम है कि आपको तुरंत हमारा YouTube channel subscribe करना और बेल आइकॉन को हिट करना है। साथ ही आप हमारा हमारा Facebook पेज भी फॉलो कर सकते हैं, जहां से आपको एग्जाम के सारे लेटेस्ट अपडेट मिलते रहेंगे। और अगर आपको पूरे वीडियो की पीडीएफ फाइल चाहिए तो आप इस Telegram लिंक को क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं हमारा ग्रुप, जहां से आपको पूरा का पूरा आपको पीडीएफ मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं आज कौन सा पेपर है। तो ये आफ्टरनून शिफ्ट का पेपर है, चौबीस आठ दो हज़ार इक्कीस का, बारह बजे से एक बजे का। पहला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी सी ऑफ पॉपीज पुस्तक के लेखक हैं? कौन है सी ऑफ पॉपीज पुस्तक के लेखक? रोहिंटन मिस्त्री जी, विक्रम चंद्र जी, अमिताभ घोष जी या सलमान रुश्दी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अमिताभ घोष जी ने सी ऑफ पॉपीज पुस्तक लिखी है। स्वामी विवेकानंद ने वर्ष में आयोजित विश्व धर्मों के शिकागो अमेरिका सम्मेलन में वेदांतिक दर्शन की सर्वोच्चता का समर्थन किया था। अठारह सौ चौरासी में, अठारह सौ अठहत्तर में, अठारह सौ अट्ठानवे में या अठारह सौ तिरानवे में। तो हम सबको पता है कब गए थे, अठारह सौ तिरानवे में एक गए थे विश्व धर्म संसद में, जहां पे इनके दो शब्दों यानी कि यानी कि भाइयों और बहनों ही बोलने पे इनको इतने कम से कम पाँच से सात मिनट तक तालियां बजी थी। तो ये बहुत ही फेमस व्यक्ति थे उस टाइम पे। जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में बसे हुए गांव की संख्या सबसे अधिक है? मध्य प्रदेश में, उड़ीसा में, पश्चिम बंगाल में या बिहार में? कहाँ सबसे ज़्यादा गांव है? तो आप थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो ही पता चल जाएगा, बिहार है, क्योंकि अभी भी पिछले पन में नंबर वन पे है, धीरे धीरे विकास के क्रम में बढ़ रहा है आगे। हिमाचल प्रदेश राज्य में निम्नलिखित में से कौन सा पशु मेला मनाया जाता है? अश्विन मेला, डुंगरी महोत्सव, नलवाड़ी मेला या मणि महेश मेला। तो कौन सा मेला होता है? तो नलवाड़ी मेला यहाँ पे हिमाचल प्रदेश में पशु मेला मनाया जाता है, जहाँ पे ढेर सारे पशुओं की बिक्री और खरीदी होती है। निम्नलिखित में से कौन सा मार्स गैस का दूसरा नाम है? मीथेन, एथेन, प्रोपेन या ब्यूटेन। तो क्या है? मीथेन है मार्स गैस का दूसरा नाम। एस आई उपसर्गों के संदर्भ में कहा जाता है अट्टो, जेप्टो, योक्टो या फेमटो। क्या कहा जाता है? एस आई उपसर्गों में फेमटो का सबसे ज़्यादा उपसर्गों के संदर्भ में इसका प्रयोग किया जाता है। का उपयोग किसी व्यक्ति की आंखों के अंदर के दबाव को मापने के लिए किया जाता है।
मैचमीटर, विस्कोमीटर, चक्कर मापी या टोनोमीटर। तो किसी की व्यक्ति की आंखों के अंदर के दबाव को टोनोमीटर से मापा जाता है। की जयंती इकतीस अक्टूबर दो हज़ार बीस को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाई गई। किसकी? इंदिरा गांधी की, जवाहरलाल नेहरू की, सरदार वल्लभ भाई पटेल की या राजेंद्र प्रसाद की। तो हम सबको पता है किसकी रहेगी, सरदार वल्लभ भाई पटेल की, क्योंकि उन्होंने ही पूरे भारत को यूनाइट किया था, यानी कि एक किया था। लगभग पाँच सौ बावन रियासतों को एक करके आज जो भारत का स्वरूप है इन्हीं की देन है। और इन्हीं के नाम पे क्या बना है, स्टैचू ऑफ यूनिटी बना है। कहाँ पे? गुजरात में है, नर्मदा नदी के तट पे है। और विश्व के सबसे ऊंची स्टैचू ऑफ यूनिटी विश्व में सबसे ऊंचा है, एक सौ बयासी मीटर। और ये बार बार इनसे रिलेटेड सवाल आ चुके हैं ऑलरेडी। आप देखिए फिर से इनसे रिलेटेड सवाल, इसलिए मैं बोलता हूँ previous year question paper solve करना जरूरी है। एक संतृप्त भूवैज्ञानिक इकाई जो कुएं का समर्थन करने के लिए पर्याप्त दर पर कुओं को पानी दे सकती है उसे कहा जाता है, क्या कहते हैं उसे? जलदायी स्तर, जलाशय, नदमुख या कास। तो एकदम सिंपल सा आंसर है जलाशय। जलाशय द्वारा एक कार्य किया जाता है। Reporting India my seventy year journey as a journalist पुस्तक किसने लिखी है? प्रेम प्रकाश ने, चेतन भगत ने, खुशवंत सिंह ने या अंजन सुंदरम ने? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा प्रेम प्रकाश जी ने इस पुस्तक की रचना की है। अगला प्रश्न देखते हैं। हिमा दास एक भारतीय हैं, धावक, कौन से गेम से रिलेटेड है पूछ रहे हैं, मुक्केबाज, तैराक या क्रिकेटर। तो हिमा दास क्या है? हिमा दास धावक है, यानी कि दौड़ने वाली प्रतियोगिता में भाग लेती हैं। चिंकारा मध्य प्रदेश राज्य में लोकप्रिय एक संगीत वाद्य यंत्र है, ठीक है, थाली, हवा, स्ट्रिंग या झिल्ली। तो ऑब्वियस है किससे रहेगा, ये स्ट्रिंग से रिलेटेड है, ठीक है, यानी तारों से बजाया जाता है चिंकारा। बयालीसवें संशोधन द्वारा भारत के संविधान में नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों को किस वर्ष जोड़ा गया था? उन्नीस सौ छिहत्तर में, उन्नीस सौ चौंसठ में, उन्नीस सौ पचास में, उन्नीस सौ बयासी में। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़ा गया था। इसमें पूछा जाता है कि कौन सी कमेटी ने इसका रिकमेंडेशन दिया था, तो स्वर्ण सिंह कमेटी थी, स्वर्ण सिंह समिति ने इसका रिकमेंडेशन दिया था। और कितने मूल कर्तव्य प्रेजेंट टाइम में है, तो ग्यारह मूल कर्तव्य हैं, ठीक है। और जो लेटेस्ट वाला मूल कर्तव्य जुड़ा है वो क्या है कि छः से चौदह वर्ष के बच्चों को उनके पेरेंट्स या अभिभावक क्या करेंगे, शिक्षा दिलाने की जिम्मेदारी होगी, उनकी खुद की जिम्मेदारी होगी। ये चीज़ करेंगे कि उनका मौलिक कर्तव्य में शामिल किया गया है। विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की और नालंदा विश्वविद्यालय को पुनर्जीवित किया?
धर्मपाल ने, श्री गुप्ता ने, गोपाल ने या वासुदेव ने? तो आपको मैं ऑलरेडी इसका आंसर बता चुका हूं, पहले भी प्रीवियस ईयर पेपर में आ चुका है, यानी कि फिर से रिपीट हुआ है क्वेश्चन। तो किसने की थी? धर्मपाल ने की थी विक्रमशिला की स्थापना और नालंदा को पुनर्जीवित किया था। निम्नलिखित क्रिकेटरों में से कौन बाएं हाथ का तेज गेंदबाज है? भुवनेश्वर कुमार, आशीष नेहरा, उमेश यादव या ईशांत शर्मा? तो आशीष नेहरा जो हैं वो लेफ्टिंग लेफ्टी थे, यानी कि बाएं हाथ के तेज गेंदबाज हुआ करते थे। भारत में स्किल इंडिया मिशन की प्रमुख योजना कब शुरू की गई थी? दो हज़ार दस में, दो हज़ार पंद्रह में, दो हज़ार आठ में या दो हज़ार उन्नीस में? कब शुरू की गई थी? दो हज़ार पंद्रह में स्किल इंडिया प्रोग्राम को शुरू किया गया था। यशो विग्रह, महीचंद्र और चंद्रदेव वंश के पहले तीन शासक थे। कौन से वंश के पहले तीन शासक थे ये पूछा जा रहा है, ठीक है। गहड़वाल, चौहान, मराठा या वडियार? तो कहाँ के थे? एक गहड़वाल शासक हुआ करते थे। भारत निर्वाचन आयोग द्वारा राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? छब्बीस जून को, पच्चीस जनवरी को, छह मई को या पंद्रह अगस्त को? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पच्चीस जनवरी को। भारत की दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा राज्य देश का दूसरा सबसे अधिक आबादी वाला राज्य है? दूसरा पूछना है, पहला नहीं। राजस्थान, महाराष्ट्र, गुजरात या मध्य प्रदेश? तो इसका सही उत्तर होगा महाराष्ट्र। और सबसे ज्यादा अगर पूछा जाए प्रथम, तो प्रथम पे कौन हो जाएगा? उत्तर प्रदेश। सबसे ज्यादा आबादी उत्तर प्रदेश की है राज्यों में। अगला प्रश्न है, गयासुद्दीन तुगलक अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल के दौरान गवर्नर था। कहाँ का गवर्नर था गयासुद्दीन तुगलक? ठीक है, राजस्थान का, बंगाल का, कश्मीर का या पंजाब का? तो कहाँ का था? पंजाब का गवर्नर था। बाद में इसने तुगलक वंश की स्थापना भी की थी। भारतीय रिजर्व बैंक नवंबर दो हज़ार बीस में Instagram, स्नैपचैट, Facebook या ट्विटर, कहाँ पे इन्होंने शुरू किया? तो ट्विटर पे इन्होंने, ठीक है, अपना पेज शुरू किया भारतीय रिजर्व बैंक ने। उत्पादन के बढ़े हुए स्तर से प्राप्त लागत में आनुपातिक बचत को आप क्या कहते हैं? उत्पादन समारोह, पैमाने की अर्थव्यवस्थाएं, आइसोकोस्ट या आइसोकॉस्ट कॉन्ट, ठीक है, तो इसको कहा जाता है पैमाने की अर्थव्यवस्थाएं। निम्नलिखित में से किसे जनवरी दो हज़ार इक्कीस में गुजरात में सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? अमित शाह को, अमिताभ बच्चन को, राजीव अरोड़ा को या नरेंद्र मोदी को? तो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को इस ट्रस्ट के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। निम्नलिखित में से किसने पोलियो वैक्सीन विकसित की है? एफ जी हॉपकिंस ने, जोनास साल्क ने, एडवर्ड जेनर ने या रॉबर्ट कोच ने? तो फटाफट बताइए कि इसका आंसर क्या होगा। इसका आंसर हो जाएगा जोनास साल्क ने। सबको मालूम है पोलियो वैक्सीन किसने विकसित की थी? जोनास साल्क ने विकसित की थी। निम्नलिखित में से कौन सा जिंक कार्बोनेट और हाइड्रस जिंक सिलिकेट के प्राकृतिक मिश्रण खनिज का सामान्य नाम है? क्या कहते हैं दोनों के मिश्रण को? कैलामाइन, चाक, बेंजोल या सुहागा, तो इसको कहा जाता है कैलामाइन। जिंक कार्बेट और हाइड्रस जिंक सिलिकेट के प्राकृतिक मिश्रण को कैलामाइन कहा जाता है। तो आज के हमारे क्वेश्चन यही समाप्त होते हैं। जैसा कि आपको मैंने कहा था कि आप हमें YouTube section में कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपके पच्चीस क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन राइट हुए हैं। साथ ही आपको हमारा YouTube channel तुरंत सब्सक्राइब करना और बेल आइकॉन को हिट करना ताकि आप दूसरों से एक कदम आगे और अपडेटेड रहें। आप हमारा Facebook पेज भी फॉलो कर सकते हैं जहां पे एग्जाम की लेटेस्ट अपडेट आपको प्राप्त होती रहेगी। साथ ही आप हमारा Telegram चैनल ज्वाइन करके इस वीडियो की पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। आज के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।